नमस्कार, जय जोहार। साथियों, JAGO PANCH में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, JAGO PANCH लगातार आपके लिए आ, नमस्कार, जय जोहार। साथियों, JAGO PANCH में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, JAGO PANCH नित्य प्रतिदिन आपके लिए पौराणिक कथाओं से ऐसी ऐसी कथाओं को चुनकर लाता है जो आपके अंधविश्वास और पाखंड को दूर करता है। इसी संदर्भ में आज भी बड़ा बेहतरीन वीडियो होने वाला है, जिसमें आप देखेंगे कि ब्राह्मणों को यदि कोई ब्राह्मणों से गलती हो जाए, ब्राह्मणों की टट्टी निकल जाए, ब्राह्मणों के पेशाब निकल जाए या ब्राह्मणों की कोई और ऐसी दशा हो जाए तो उनको किस तरह का प्रायश्चित करना पड़ता है, इस वीडियो में आपको पता चलेगा। यह आज का वीडियो मैं लेके आया हूँ नारद पुराण से, और नारद पुराण में आज जो इसका शीर्षक दिया गया है, विविध प्रायश्चित का वर्णन, इष्टापूर्त का फल और सूतक और श्राद्ध तथा तर्पण का विवेचन, नाम से शीर्षक से आपको आज ये वीडियो मिलने वाला है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आज इसमें देखेंगे कि ब्राह्मणों के जो ईश्वर होते थे, जो उनके भगवान होते थे, उनको किस प्रकार निर्देशित करते थे, इन पौराणिक कथाओं में आज इस नारद पुराण में आपको मिलने वाला है। तो इसमें शुरू करते हैं, कहाँ से बात इसमें शुरू हो रही है, धर्मराज से। धर्मराज कहते हैं, नृप श्रेष्ठ, अब मैं चारों वर्णों के लिए वेदों और स्मृतियों बताए हुए धर्म का क्रमशः वर्णन करता हूँ। एकाग्रचित्र होकर सुनो। जो भोजन करते समय क्रोध में या अज्ञानवश किसी अपित्र अपवित्र वस्तु को या चांडाल एवं पतित को छू लेता है, उसके प्रायश्चित बतलाता हूँ। यानी वह क्रोध में अज्ञानतावश किसी अपवित्र वस्तु को छू ले रहा है। कौन छू ले रहा है? वह ब्राह्मण छू ले रहा है। और किसी तरह वह किसी चंडाल या किसी शूद्र को या पतित को छू ले रहा है, तो उसके क्या प्रायश्चित है, कैसे वह अपना ये जो प्रायश्चित है कैसे पूरा करेगा, कैसे अपने आप को वो प्रायश्चित करके शुद्ध करेगा, यह आपको आगे पता चलने वाला है। वह क्रमानुसार अर्थात अपवित्र वस्तु के स्पर्श करने पर तीन रात और चांडाल या पतित का स्पर्श कर लेने पर छह रात तक पंचगव्य से तीनों समय स्नान करे तो शुद्ध होता है। और फिर यदि कदाचित भोजन करते समय ब्राह्मण के गुदा से मल स्राव हो जाए, यानी क्या हो जाए, मल स्राव, गुदा से मतलब ब्राह्मण के पिछवाड़े से यदि टट्टी निकल जाए, यानी वो जिसे देसी भाषा में करें कि उसने शौच कर दिया या हक दिया, देसी भाषा में कहें, तो उस समय क्या होगा? उसमें होगा कि मलसरा हो जाए या जूठे मुंह या अपवित्र रहने पर ऐसी बात हो जाए तो उसकी शुद्धि का उपाय बतलाता हूँ। यानी टट्टी निकल गई है जो, उसकी शुद्धि का भी उपाय है, वह कैसे शुद्ध होगा। और लोग खाली जाकर धो के शुद्ध हो लेंगे, लेकिन इनकी शुद्धि के लिए, इनकी जो निकली है उसकी शुद्धि के लिए विशेष उपाय दिए गए हैं। क्या उपाय हैं? पहले वह ब्राह्मण शौच जाकर जल से पवित्र होवे, यानी पीछे जाकर अपना पिछवाड़ा धोए। उसके बाद शौच जाकर जल में हाथ पैर की शुद्धि करके कुल्ला और स्नान करे। तदंतर दिन रात उपवास करके पंचगव्य पीने से शुद्ध होता है। बताइए, एक बार टट्टी निकलने से ये दशा है और कदाचित बार बार निकल रही हो तो क्या दशा होगी। लेकिन फिलहाल यह पौराणिक कथा है, इसका आनंद आप लेते रहिए। इसकी सत्यता के बारे में संदेह है, लेकिन अब ये बताया गया है कि पौराणिक कथाएं हमारे समाज का अंग है, तो इसे पढ़ के सुनाना भी मेरा दायित्व बनता है। फिर आगे क्या कह रहे हैं, यदि भोजन करते समय पेशाब हो जाए, यानी मूत मारे देसी भाषा में, तब पेशाब करने पर बिना शुद्ध हुए ही भोजन कर ले तो दिन रात उपवास करे और अग्नि में घी की आहुति दे। यदि भोजन के समय ब्राह्मण किसी भी निमित्त से अपवित्र हो जाए तो उस समय ग्रास को जमीन पर रखकर स्नान करने के पश्चात शुद्ध हो, और यदि ग्रास को खा ले तो उपवास करने पर शुद्ध होता है। और यदि अपवित्र अवस्था में वह सारा अन्न भोजन करके उठे तो तीन रात तक वह अशुद्ध रहता है, अर्थात तीन रात तक उपवास जब करेगा तब वह इस शुद्ध होगा। यदि भोजन करते समय वमन हो जाए, यानी उल्टी हो जाए, तो अस्वस्थ मनुष्य तीन सौ गायत्री मंत्र का जप करे और स्वस्थ मनुष्य तीन हजार गायत्री का जपे, यही उसके लिए उत्तम प्रायश्चित है। यदि द्विज मलमूत्र करने पर चंडाल या डोम से छू जाए तो वह त्रिरात्र व्रत करे, और यदि भोजन करके झूठे मुंह छू जाए तो छह रात का व्रत करे। अब देखिए, यहाँ पर बड़ी ही अच्छी वो बातें लिखी गई हैं ब्राह्मणों के विषय में कि अगर वह टट्टी कर दे और मलमूत्र कर दे और चंडाल को छू ले तो त्रिरात व्रत करे, व्रत करे, जबकि यहाँ पर छू जाने पर चांडाल को व्रत करना चाहिए कि छा छी छी हमने हमको ब्राह्मण ने छू लिया, इसने टट्टी कर रखी थी, इसने मूत रखा था। तो लेकिन यहाँ पर ये बातें नहीं आ रही हैं। यहाँ पर अशुद्ध कौन है? चांडाल है, और ब्राह्मण तब भी पवित्र है भले वह टट्टी किए और मूते हुए हो। यही यही हमारे समाज की विडंबना है, यही हमारे ईश्वर की विडंबना है कि ईश्वर हमारा नहीं देखता, ईश्वर हमारा नहीं जानता कि ये नीचे ये बिचौलिए किस तरह से भेदभाव करते हैं, जबकि सूर्य हवा ये बराबर हवा देती है, वह जाति देख के देती नहीं, धर्म देख के देती नहीं। अग्नि बराबर दोनों की रोटियां पकाती है, किसी को ऐसा नहीं करती कि कम किसी की कच्ची रोटी रख जाए या कैसा रख जाए। इसी तरह सूर्य सबको बराबर रोशनी देता है। तो जब ये सब बराबर है तो इसी तरह ईश्वर भी कहीं होगा तो वह भी सबको बराबर देगा। लेकिन यहाँ पर जो ईश्वर ने के नाम पर बिचौलिए घूम रहे हैं, उनकी पुस्तकों में यह देखने को मिलता है कि कैसे एक साधारण आदमी जो सीधा साधा, उसे प्रपंच नहीं आता, कैसे वह चंडाल डोम पतित बन जाता है, अछूत बन जाता है, शूद्र बन जाता है। यह बड़ी सोचने वाली बात है। लेकिन फिर ये पौराणिक कथाएं हैं, इन पर हम विश्वास भी नहीं करते और न कहते हैं कोई विश्वास करे। लेकिन इस इनके लिखने वाले विशेषकर एक श्रेष्ठ जाति में पैदा होने वाले लोगों ने लिखा है तो हमें ये पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि इन्हीं श्रेष्ठ जाति वालों ने हमारे समाज में जातिगत वैमनस्यता का बीज बोया है। तो साथियों आगे चलते हैं, ये पुस्तक क्या कह रही है। यदि द्विज मल मूत्र करने पे चंडाल या डोम से छू जाए तो वह त्रिरात व्रत करे, और यदि भोजन करके जूठे मुंह छी जाए तो छह रात तक का व्रत करे। यदि रजस्वला और सूतिका स्त्री को चांडाल छू ले तो तीन रात तक का व्रत करने पर उसकी शुद्धि होती है। और यह शतातप मुनि का वचन है। यदि रजस्वला स्त्री कुत्तों, चंडालों अथवा कौओं से छू जाए तो वह अशुद्ध अवस्था तक निराहार रहे, फिर समय पर चौथे दिन स्नान करने से वह शुद्ध होती है। यानी कुत्ते से छू जाने पर रजस्वला स्त्री वह अशुद्ध हो जाती है और वह जब व्रत करती है तब जाके बेचारी वह शुद्ध होती है। जबकि अगर स्त्री रजस्वला ना हो तो मैं जानता हूँ कि पूरी पुरुष जाति का बाहर और धरती पर आ पाना संकट का विषय है, लेकिन उसी रजस्वला की स्थिति में स्त्री को, नारी को अशुद्ध बना दिया गया है, जबकि वही प्रक्रिया के दौरान, उसी प्रक्रिया के उपरांत हम, हमारा पूरा का पूरा ये मनुष्य समाज खड़ा होता है। अगर नारी रजस्वला ना हो तो शायद है पुरुषों का अस्तित्व खतरे में आ जाएगा। तो साथियों, ये लिखने वाले जो श्रेष्ठ जाति में पैदा हैं, कितने बुद्धिमान हैं, यह आप सभी विधिवत सुन रहे हैं और इसका आनंद ले रहे हैं। तो साथियों, आगे चलते हैं, फिर क्या कह रहे हैं। यदि दो रजस्वलाएं आपस में एक दूसरे का स्पर्श कर लेती हैं तो ब्रह्मकूर्च पीने से उनकी शुद्धि होती है और ऊपर से ही ब्रह्मकूच द्वारा उन्हें स्नान कराना चाहिए। जो जूठे से छू जाने पर तुरंत स्नान नहीं कर लेता, उसके लिए भी यही प्रायश्चित है। ऋतुकाल में मैथुन करने वाले पुरुष को गर्भाधान होने की आशंका से स्नान करने का विधान है। यानी ऋतुकाल यानी रजस्वला जब स्त्री होती है, उस दौरान अगर कोई मैथुन कर लेता है तो उसको भी स्नान करने का विधान बना रखा है इन्होंने। यह क्योंकि श्रेष्ठ जाति वालों का अपना एक विचार है, अपना एक मत है। फिर देखिए, बिना ऋतु के स्त्री संग संगम करने पर मल मूत्र की ही भांति शुद्धि मानी गई है। अर्थात हाथ मुंह आदि धोकर कुल्ला करना चाहिए। मैथुन में लगे हुए पति पत्नी दोनों ही अशुद्ध होते हैं, परंतु सैया से उठने पर स्त्री तो शुद्ध हो जाती है, किंतु पुरुष स्नान पूर्व तक अशुद्ध बना रहता है। अब यहाँ पर देखिए, पुरुष को अशुद्ध बना दिया और स्त्री को पवित्र कर दिया। ये बड़े ही विलक्षण जीव हैं। इन विलक्षण जीवों को कुछ नहीं पता कब कहाँ क्या बोल दें, कब क्या लिख दें। यहाँ पर पुरुष को अशुद्ध कर दिया और नारी को शुद्ध कर दिया। जो लोग पतित ना होने पर भी अपने बंधुजनों का त्याग करते हैं, राजा को उचित है कि उन्हें उत्तम साहस का दंड दे। यदि पिता पतित हो जाए तो उसके साथ इच्छानुसार बर्ताव करें, अर्थात अपनी रुचि के अनुसार उसका त्याग और ग्रहण दोनों कर सकते हैं, किंतु माता का त्याग कभी ना करें। जो रस्सी आदि साधनों द्वारा फांसी लगाकर आत्मघात करता है, पर यदि मर जाए तो उसके शरीर में पवित्र वस्तु का लेप करा दें, और यदि जीवित बच जाए तो राजा उससे 200 मुद्रा दंड ले। उसके पुत्र और मित्रों पर एक एक दंड मुद्रा मुद्रा लगावें और वो लोग शास्त्रीय विधि के अनुसार प्रायश्चित करें। जो मनुष्य मरने के लिए जल में प्रवेश करे अथवा फांसी लगाकर मरने से जाए और वहाँ पर वह उस उसके लिए भी ये तरह तरह के दंड हैं। और यदि देखिए यहाँ पर कुत्ते, सियार और बानर आदि जंतुओं के काटने पर मनुष्य द्वारा दांत से काटे जाने पर भी मनुष्य दिन रात अथवा संध्या कोई भी समय क्यों ना हो, तुरंत स्नान कर लेने पर शुद्ध हो जाता है, भले ही कोई जानवर काटा हो। जबकि कुत्ते के काटने से आप देखते हो कि आदमी किस तरह से विक्षिप्त हो जाता है, और हम इंजेक्शन लगाने के बावजूद भी असुरक्षा की भावना रहती है। यहाँ देखिए पौराणिक कथाओं में स्नान कर लेने पे शुद्ध हो जा रहा है। जो ब्राह्मण अज्ञान से अनजान में किसी प्रकार चंडाल का अन्न खा लेता है, वह गोमूत्र और यावक का आहार करके पंद्रह दिन में शुद्ध होता है। गौ अथवा ब्राह्मण का घर जलाकर फांसी आदि लगाकर मरे हुए मनुष्य का स्पर्श करके तथा उसके बंधनों को काटकर ब्राह्मण अपनी शुद्धि के लिए एक कृश व्रत का आचरण करे। माता, गुरुपत्नी, पुत्री, बहन और पुत्रवधू से समागम करने वाला तो प्रज्वलित अग्नि में प्रवेश कर जाए, उसके लिए कोई दूसरा शुद्धि का उपाय नहीं है। रानी, सन्यासिनी, धाय, अपने से श्रेष्ठ वर्ण की स्त्री और समान गोत्र वाली स्त्री के साथ समागम करने पर मनुष्य दो कृच्छ व्रत का अनुष्ठान करे। पिता के गोत्र अथवा माता के गोत्र से उत्पन्न होने वाली अन्य स्त्रियों तथा सभी परस्त्रियों से अनुचित संबंध रखने वाला पुरुष उस पाप से हटकर अपनी शुद्धि के लिए कृष्ण शांतपन्न का व्रत करे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जितना भी कितना भी गलीच क्यों ना हो जाए, व्यक्ति कितना ही नीच क्यों ना हो जाए, व्यक्ति का कितनी नीच गिरी हरकत क्यों ना कर दी जाए, केवल केवल कुछ ऐसे व्रत हैं जिनको करने के बाद व्यक्ति अपने पापों का प्रायश्चित कर लेता है। ऐसे विधान थे। क्या आप ऐसे विधान आज भी समाज में चाहते हो? और ऐसे ही विधान यदि चाहते हो तो आप आरएसएस जैसी संस्थाओं को आगे बढ़ाने में मदद करिए और तैयार रहिए। ओबीसी एससी जो बहुजन हैं वह पुनः उसी दौर में जहां उन्हें हाथ में चप्पल लेके चलना पड़ता था, पीछे झाड़ू बांध के चलना पड़ता था और तरह तरह की यातनाएं उन्हें सहनी पड़ती थी। और यदि इस तरह के कार्यों से आप अपने आप को मजबूत करने का साहस है कि हम कोई बात नहीं, ये हमारे गुरुजी हैं, ये हमारे ब्राह्मण हैं, ये हमारे श्रेष्ठ हैं, ये हमारे श्रेष्ठ जाति में पैदा होने वाले लोग हैं, यह जो हमें कहेंगे हम उसे करने को तैयार हैं, भले ही चप्पल हमें सिर पे रखनी पड़े, अपनी पड़ के चल, चलनी पड़े, भले ही झाड़ू कमर में बांध के चलना पड़े, हम तैयार हैं। ऐसा साहस आप में है तो आप सभी हिंदू राष्ट्र की कल्पना भी करिए और उसके लिए दिन रात अथक मेहनत करिए। यदि आप चाहते हैं कि हमारा देश आज़ाद हो, स्वतंत्र हो, समानता और भाईचारा और संविधान का राज हो, तो आप सभी ईमानदारी से ब्राह्मणवाद के नाश और अंधविश्वास पाखंड के नाश के लिए लगातार काम करिए और जागरूक बनिए, बुद्धिजीवी बनिए। JAGO PANCH का यही उद्देश्य है। इसी के साथ आपसे विदा, एक ही एक अपेक्षा के साथ, अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही जो नए साथी देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन की घंटी दबा लें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक त्वरित गति से पहुंच जाए। इसी के साथ मैं विदा चाहूँगा। जय भीम, जय मंडल जी।